दुर्गाष्टमी पर CM Ashok Gehlot ने की पूजा अर्चना। सीएम आवास स्थित मंदिर में CM Ashok Gehlot ने मां दुर्गा की पूजा अर्चना की है। देश और प्रदेश की खुशहाली की कामना सीएम ने मंदिर में पूजा अर्चना कर की। सपरिवार पूजा अर्चना मुख्यमंत्री ashok gehlot करते नजर आए। आप तस्वीरों में देख सकते हैं CM Ashok Gehlot और उनकी पत्नी इस पूजा में शामिल हुए। सीएम आवास में मंदिर में दुर्गाष्टमी के पर्व पर CM Ashok Gehlot ने हवन किया और इस पूजा अर्चना के कार्यक्रम में सीएम अपने परिवार के साथ शामिल हुए। उनके बेटे वैभव गहलोत, उनकी बहू और साथ ही साथ सीएम की पत्नी भी इस पूजा अर्चना के कार्य में शामिल हुए और सीएम आवास स्थित मंदिर में माता की आराधना करते हुए आज मुख्यमंत्री ashok gehlot नजर आए। आज दुर्गाष्टमी है और दुर्गाष्टमी के इस पर्व पर सीएम आवास स्थित मंदिर में CM Ashok Gehlot ने पूजा अर्चना की है और प्रदेश की खुशहाली की कामना की। इन तस्वीरों में आप देखिए मुख्यमंत्री के बेटे और साथ ही साथ उनकी पत्नी, उनकी बहू, उनके परिवार के तमाम लोग इस पूजा अर्चना के कार्यक्रम में शामिल हुए। आज दुर्गाष्टमी के दिन हवन सीएम ने किया है और प्रदेश की खुशहाली की कामना की है। आज देश भर में दुर्गाष्टमी की धूम है और नवरात्रों के आठवें दिन माता गौरी के स्वरूप की पूजा अर्चना की जाती है। तो CM Ashok Gehlot ने भी सीएम आवास स्थित माता के मंदिर में पूजा अर्चना की, हवन किया और खुशहाली की कामना की। आप तस्वीरों में देख सकते हैं पूरे विधि विधान के साथ CM Ashok Gehlot यहाँ पर पूजा अर्चना करते नजर आए। माता की मूर्ति पर पुष्प अर्पित किए, साथ ही साथ हवन किया। सीएम की पत्नी भी उनके साथ इस पूजा अर्चना के कार्यक्रम में मौजूद रही। तो आज का दिन बेहद शुभ। नवरात्रों के इन दिनों में माता की पूजा अर्चना भक्त करते हैं और आज अष्टमी का पर्व है, तो आज अष्टमी की अपनी मान्यता होती है। दुर्गा अष्टमी के इस पर्व पर CM Ashok Gehlot ने भी सीएम आवास स्थित मंदिर में पूजा अर्चना की है।